इधर आपको बताएं आगे बढ़ते हुए, जहां सीएम सुक्खू के धर्मशाला में दिए गए बयानों पर बीजेपी उम्मीदवार सुधीर शर्मा ने पलटवार किया। मीडिया में बयान जारी करते हुए सुधीर शर्मा ने कहा कि सीएम Sukhvinder Singh Sukhu झूठ की दुकान लेकर धर्मशाला में आते हैं और अनाप शनाप बयानबाजी करने लग जाते हैं। उनका यह भी कहना था कि मेरे ड्राइवर के नाम पर झूठ बोलना सरासर गलत है। सीएम Sukhvinder Singh Sukhu को चैलेंज करते हुए, चुनौती देते हुए सुधीर शर्मा ने यह भी कहा कि मैं उनको चैलेंज करता हूं कि इलेक्शन कमीशन को सौंपे गए मेरे हलफनामे के अलावा कुछ भी और मेरा निकलता तो मैं सरकार को सब कुछ दे दूंगा, लेकिन साथ में सीएम सुक्खू भी अगर झूठ बोल रहे हैं तो उन्हें भी अपना सब कुछ सरकार के नाम ही कर देना चाहिए।
के पास उसके अलावा कल Sukhvinder Singh Sukhu जी ने धर्मशाला का दौरा किया और बड़ी बड़ी बातें वो जैसे कि मंचों से हमेशा कहते आए हैं, पूरी अपनी झूठ की दुकान लेकर के धर्मशाला आए और कुछ भी अनाप शनाप बयानबाजी करके चले गए। ये हास्यास्पद बात है। आते ही कल उन्होंने कहा कि सुधीर शर्मा का एक ड्राइवर जिसके पास इतनी रजिस्ट्रियां हैं, सुधीर शर्मा की संपत्ति इधर है, सुधीर शर्मा की संपत्ति उधर है। मैं ये कहना चाहता हूं सुक्खू जी को कि मैं आपको चैलेंज देता हूं कि जो मैंने हल्फनामा एफिडेविट अपना इलेक्शन कमीशन को दिया है, अगर सुधीर शर्मा के पास उसके अलावा कुछ है तो वो सारे का सारा मैं प्रदेश सरकार को दे दूंगा। लेकिन साथ में ये भी कि जो आपके पास है वो भी आपको इस प्रदेश के नाम कर देना चाहिए और ये भी बताना चाहिए कि आया कहाँ से। एक बड़ी अपनी छवि ऐसी उन्होंने बनाने की कोशिश की जब आपदा इस प्रदेश पर आई कि मैंने तो अपने जीवन भर की कमाई जो है वो प्रदेश की प्रदेश को दे दी, आपदा राहत में दे दी, मेरे पास तो कुछ बचा नहीं है। ये जो कमाई है, ये जब आप मुख्यमंत्री बने तो एस जे वी एन एल को जो आपने अपनी बिल्डिंग किराए पर दे रखी है उसका किराया बढ़वाया, उसका चेक आया और वो चेक जो है आपने आपदा राहत में दे दिया, पूरी कमाई नहीं दी है, पूरे आंकड़े उसके हैं। और जो मेरे खिलाफ बात कर रहे हैं उसका आंकड़ा कोई नहीं है। तो इस तरह की बात वही व्यक्ति करता है जो बिल्कुल बौखला जाता है। मुझे तो लगता है, मैंने पहले भी कहा है कि उनको तो पहले तो मुझे लगता था कि मैं सपने में आता हूँ, अब मुझे लगता है कि उनको हेलुसिनेशन हो रही है। जैसे कि व्यक्ति जब एक ही व्यक्ति के बारे में सोचता रहता है तो उसको दिन में भी वो नजर आने लग जाता है सामने। ये हास्यास्पद स्थिति सुक्खू जी की हो गई है। ये बौखलाहट है कि आपकी एजेंसियां इतनी कमजोर हैं कि आपको पता ही नहीं है ड्राइवर कौन है, गाड़ी कौन सी है, क्योंकि आपने जो प्यादे पाल रखे हैं उनका भी उतना ही जनाधार है। कल मीटिंगों में अपनी देख लिया होगा कि भीड़ जुट नहीं रही है। तो ये हालत जो है ये किसी ने नहीं की प्रदेश की, आपने की है। और इस प्रदेश की बिगड़ती अर्थव्यवस्था, बिगड़ती कानून व्यवस्था, पनपते हुए भूमाफिया और पनपते हुए भ्रष्टाचार के लिए कोई जिम्मेवार नहीं है, Sukhvinder Singh Sukhu जिम्मेवार।